So guys कुछ दिनों पहले मैंने इस digital alarm clock का कंप्लीट Unboxing and review किया था और इसकी प्राइस के अकॉर्डिंग ये काफी डिसेंट प्रोडक्ट है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको इससे भी अच्छी digital alarm clock के बारे में बताने वाला हूं और फाइनली ये मुझे रिसीव हो चुकी है। फ्लिपकार्ट से मैंने इसको ऑर्डर किया था और यहाँ पर ये फाइनली मुझे रिसीव हो चुकी है और आज की इस वीडियो में इस digital alarm clock का कंप्लीटली Unboxing and review करेंगे, साथ ही साथ कंपेरिजन भी करेंगे कि दोनों में क्या फर्क है और ये जो digital alarm clock है वो किस तरह से बेटर है इस वाली digital alarm clock से। सो अगर आप भी best digital alarm clock search कर रहे थे तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। साथ ही ये जो digital alarm clock है इसकी लाइट और ब्राइटनेस काफी अच्छी है, जिससे कि रात में भी ये आपको आसानी से विजिबल हो जाएगी और टाइम आप इजीली देख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। उससे पहले बात कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की। तो देख सकते हैं फ्लिपकार्ट की रेगुलर सी पैकेजिंग के साथ में पैकेज मुझे रिसीव हुआ है। वेट की बात करें तो वेट बहुत ज्यादा हैवी नहीं है। जल्दी से इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में देखेंगे कि यहाँ पर किस तरह से ये digital alarm clock हमें देखने को मिलती है। तो इसको यहाँ से कर लिया है हमने ओपन। सो बाहर निकालने के बाद में देख सकते हैं कि यहाँ पर मिली है हमें ये बॉक्स में, और इसके बॉक्स पर भी देख सकते हैं ये digital alarm clock जो है वो प्रिंट है। सो ओपन करने के बाद में देख सकते हैं यहाँ पर हमें सबसे पहले मिलती है एक केबल। तो इस केबल का यूज हम बाद में देखेंगे, उससे पहले यहाँ से निकाल लेते हैं इसको बाहर। और बाहर निकालने के बाद में सबसे पहले तो बॉक्स खाली है, बॉक्स को हटा देते हैं यहाँ से। उसके अलावा यहाँ से निकाल लेते हैं इसके I think user manual को, जिसमें कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मिलती है आपको ये यूजर मैनुअल, जिसमें आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। और जल्दी से यहाँ पर देखते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू को। तो सबसे पहले आपको जो फ्रंट मिलता है वो मिरर फिनिश के साथ मिलता है, मतलब ये एज अ मिरर भी आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर जो डिजिट्स देख रहे हैं वो थोड़े थोड़े विजिबल है, लेकिन इसमें जो एलईडी लाइट्स है उसके ग्लो होने के बाद ये जो क्लॉक है वो काफी अट्रैक्टिव लगती है। सो फ्रंट साइड यहाँ पर आपने देख ली। उसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं ऊपर से, यहाँ पर इसके बटन्स है जिसमें कि आपको कुछ पांच बटन्स दिए हुए हैं। मोड, अलार्म, लाइट, स्नूज और अप डाउन के आपको बटन्स मिलते हैं। साइड में यहाँ पर और कुछ भी नहीं है। I think यहाँ पर स्पीकर्स होंगे जिससे कि इसके अलार्म साउंड को हम सुनेंगे। और यहाँ पर हमारे पास है ये वाला पोर्ट जिसमें हम इसको लगाएंगे। और साथ ही यहाँ पर मिलता है हमें बैटरीज के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन जिससे कि आप इसमें बैटरीज लगा सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसको हम बैटरी लगाकर ऑन करते हैं। उसके अलावा इसको आप डायरेक्ट अडेप्टर के साथ में भी लगा सकते हैं, वो भी बिना बैटरी को लगाए हुए। तो ये जो फीचर है मुझे इसका काफी अच्छा लगता है, जिससे कि आपके पास अगर बैटरीज नहीं है तब भी आप इसको एडेप्टर लगाकर जो है वो ऑन कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल हम सबसे पहले इस पर बैटरी लगाते हैं। सो बैटरी लगाने के बाद में कुछ इस तरह से एक बार ये बीप करेगा। उसके बाद में यहाँ पर जो टाइम है देख सकते हैं अभी ज़ीरो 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 है। उसके अलावा यहाँ पर सबसे पहले तो इसको हम पैक कर देते हैं। पैक करने के बाद में देखेंगे इसका टाइम सेट करेंगे सबसे पहले और कौन-कौन से मोड मिलते हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टाइम है वो स्टार्टिंग में जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो टाइम सेट नहीं होगा। आप टाइम कैसे सेट करना है सबसे पहले तो वो देख लेते हैं, उसके बाद में इसके फीचर्स भी देखेंगे। तो सबसे पहले प्रेस करेंगे हम मोड वाले बटन को, जिसमें यहाँ पर डेट है। डेट के बाद में यहाँ पर इसको हम जब प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो टेम्परेचर है उसका भी फीचर आपको मिलता है। सो चलिए जल्दी से इसका टाइम सेट कर लेते हैं, देखते हैं इसका टाइम आपको कैसे सेट करना है। सो आपको ये कंप्लीट अच्छी तरह से फॉलो करना है, बहुत ज्यादा टिपिकल नहीं है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बहुत ईजिली तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। सो इसके टाइम को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको मोड वाले बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। इसको प्रेस एंड होल्ड करने के बाद में यहाँ पर ये जो है ब्लिंक करने लग जाएगा और सबसे पहले आपको जो इसके 24 आवर और 12 आवर वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अप और डाउन बटन से आप इसको चेंज कर सकते हैं। मैं इसको 12 आवर पर करता हूं, उसके बाद फिर से मोड बटन को सिंगल प्रेस करेंगे और यहां पर हमें टाइम जो है वो सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सबसे पहले our set करेंगे, जिसमें कि यहां पर अभी जो टाइम हो रहा है वो 11:44 हो रहे हैं, तो हम इसको डाउन कर देंगे तो ये 11 आ जाएगा, मतलब 12 से नीचे डाउन हो जाएगा और ये 11 हो जाएगा। उसके बाद में अभी पीएम नहीं है, अभी एएम है, तो हम इसको और भी डाउन करेंगे और लेके आते हैं इसको फिर से 11 पे, और यहां पर देख सकते हैं 11 सेट हो चुका है। फिर से मोड को सिंगल प्रेस करेंगे तो यहां पर हमें मिनट सेट करने का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहां पर हम डाउन करेंगे और उसको पीछे लेके जाएंगे 44 तक। अब जो है वो 45 हो चुके हैं, तो हम इसको 44 पर लाकर छोड़ देंगे। फिर से मोड को सिंगल प्रेस करेंगे और ये जो है वो कंप्लीटली सेट हो चुका है। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं 11:45 टाइम अभी सेट हो चुका है। सो चलिए लेकर आते हैं पहले वाली digital clock को और देखते हैं यहाँ पर दोनों को कंपेयर करते हैं दोनों के लुक वाइज। सो देख सकते हैं यहाँ पर जब बटन, इस बटन को प्रेस करते हैं तो टाइम जो है वो आपको दिखने लगेगा और यहाँ पर है वो हमारी पुरानी वाली जो क्लॉक digital alarm clock का मैंने Unboxing and Review किया था, ये वो वाली क्लॉक है। दोनों में आप लुक वाइज कंपेयर कर सकते हैं इसको और इसका लुक देख सकते हैं। दोनों में से आपको कौन सा वो अच्छा लग रहा है प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना। फिलहाल पर्सनली मुझे ये वाला ज्यादा अच्छा लग रहा है, खैर ये भी इसकी जगह अच्छा है, लेकिन यहाँ पर इसमें और इसमें जो मेजर डिफरेंस देखने को मिलता है इसकी लाइटिंग का देखने को मिलता है, जो कि ये एलईडी लाइट्स है वो बहुत ज्यादा ग्लो करती है और काफी ब्राइट है। लेकिन इसमें जो लाइट सेंसर दिया हुआ है, इसमें जो इसकी डिस्प्ले है वो इतनी ज्यादा ब्राइट नहीं होती है जब आप इसको अंधेरे में यूज करते हैं। देखिए मैं दिखाता हूं आपको लाइट बंद करके, जब इसकी लाइट्स बंद हो जाती है तो इसकी यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से डिस्प्ले शो करती है, लेकिन इसकी जो डिस्प्ले है वो यहां पर देख सकते हैं क्लियरली विजिबल है। इसका जो टाइम है वो आपको हर एंगल से बिल्कुल सही तरह से दिखता है, लेकिन इसका आप एंगल चेंज करते हैं तो ये जो है वो विजिबल नहीं होता है। तो ये मेजर डिफरेंस आपको इन दोनों में देखने को मिलता है। खैर प्राइस में भी यहाँ पर डिफरेंस है, ये थोड़ी कम प्राइस में है और ये इसकी जो प्राइस है वो इससे थोड़ी सी ज्यादा है। वेल प्राइस के बारे में आगे बात करेंगे। सो अब बात करते हैं डेट आपको कैसे सेट करनी है। तो उसके लिए तो सबसे पहले आ जाना है आपको यहाँ पर डेट वाले ऑप्शन में, जिससे कि आपको मोड को प्रेस करके आना है। मोड को प्रेस करने के बाद में यहाँ पर डेट शो हो रही है और इसको सेट करने के लिए प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। प्रेस एंड होल्ड करके रखने के बाद में हम यहाँ पर सबसे पहले ईयर को सेट करेंगे तो इसको अप करेंगे और 2023 पर लेकर आएंगे। 2023 पर लेकर आने के बाद में फिर से मोड को प्रेस एंड होल्ड करेंगे।
यहाँ पर जो है वो मंथ का ऑप्शन है, मंथ हम सेट कर लेते हैं एट। उसके बाद में यहाँ पर मोड को फिर से हम प्रेस करते हैं और डेट सेलेक्ट कर लेते हैं सिक्सटीन। सिक्सटीन सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं डेट भी सेलेक्ट हो चुकी है और डेट भी यहाँ पर कंप्लीटली सेट हो चुकी है। अब मोड जैसे ही प्रेस करेंगे तो डेट यहाँ पर एग्जैक्टली सही शो होगा। उसके अलावा यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो ऑटोमेटिक है। सो चलिए आपको बताता हूँ कि आपको इसमें अलार्म कैसे सेट करना है। उसके लिए आपको अलार्म वाले बटन को प्रेस करना है। अलार्म वाले बटन को प्रेस करने के बाद में एक बार फिर से इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ए और एल का आपको सिंबल शो हो जाएगा। सो जैसे ही अलार्म का सिंबल यहाँ पर आ जाएगा, आपको अलार्म को ही प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखने के बाद में ये ब्लिंक करेगा और यहाँ से आपको अलार्म को सेट करना है। जैसे हम यहाँ पर जल्दी से इलेवन, अ, इलेवन फिफ्टी नाइन हो रहे हैं तो जल्दी से इसको ट्वेल्व और वन पर सेट करते हैं बारह बजकर एक मिनट पर। तो यहाँ पर अलार्म वाले को ही आपको प्रेस करना है। यहाँ पर आपको अलार्म सेट करके आपको इसको सिंगल टैप करना है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं बारह बजकर एक मिनट हो चुके हैं और अलार्म साउंड करने लग गया है। तो फर्स्ट में धीरे धीरे स्लो साउंड आएगा, उसके बाद में धीरे धीरे ये तेज होगा। तो आप इसका साउंड सुनिए। सो गाइस डायरेक्टली अगर आप इसके अप डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो आप इसकी ब्राइटनेस को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं और ये इसकी जो ब्राइटनेस है वो अंधेरे में अगर आप इसको ज़्यादा पर रखते हैं तो बहुत ज़्यादा ग्लो करती है, इसलिए यहाँ पर यह भी ऑप्शन दिया हुआ है कि आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको पूरा अंधेरा करके दिखाता हूँ। अंधेरा होने के बाद में इसकी ब्राइटनेस देख सकते हैं बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर इसको रख देते हैं नीचे। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा अंधेरा होने के बाद में इसके जो डिजिट्स हैं बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर विजिबल हो रहे हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं इस केबल का यूज कि आप इसको केबल से डायरेक्टली कैसे यूज करेंगे। अगर आप बैटरीज को निकालना चाहें तो इसको निकाल कर भी मैं दिखा देता हूं, लेकिन एक बात को आपको ध्यान रखना है, जैसे ही आप बैटरीज निकालेंगे और इससे आप चलाएंगे तो टाइम जो है वो फिर से रीसेट हो जाएगा, मतलब टाइम आपको फिर से सेट करना होगा। तो जब भी आप इसको बैटरीज निकालने के बाद में ऑन करेंगे तो टाइम ऑटोमेटिकली यहाँ से रिमूव हो जाएगा और टाइम को आपको फिर से सेट करना होगा। तो ये एक छोटी सी प्रॉब्लम मुझे देखने को मिली, अदरवाइज अगर बैटरी लगाकर यूज करते हैं तो आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको इसमें टाइम देखना है तो इस बटन को प्रेस करना है और टाइम जो है वो आ जाएगा। लेकिन जब आप इस इससे आप इसको ऑन करेंगे तो टाइम कंटिन्यूसली यहाँ पर शो होता रहेगा, क्योंकि बैटरीज ज्यादा कंजप्शन नहीं हो, इसीलिए यहाँ पर बैटरीज में आपको जब ये यूज करेंगे बैटरीज लगाकर तो आपको इस बटन को प्रेस करके ही टाइम को देखना होगा। तो चलिए इसको लगाकर दिखाता हूं आपको कि इसको दिखाने के लगाने के बाद में जो टाइम है वो कंटिन्यूसली शो होता है। तो देखिए इस एडेप्टर में मैं इसको लगा देता हूं और इसको लगाने के बाद में स्विच ऑन कर लेते हैं और चलिए इसको यहां से जैसे आप लगाएँगे तो आप देख सकते हैं जो लाइट है यहाँ पर इसकी ऑन हो चुकी है और ये कंटिन्यूसली अब चलता रहेगा। सो चलिए अब मैं आपको इसकी बैटरीज निकाल कर लगा कर दिखाता हूँ कि बैटरीज निकालने के बाद में भी ये कंटिन्यूसली चलती रहेगी जैसे ही आप इसमें इस पिन को लगाएँगे। तो देखिए बैटरीज में निकाल चुका हूँ, जैसे आप इस पिन को लगाएँगे तो ऑटोमेटिकली ये जो है वो ऑन हो जाएगी और कंटिन्यू चलती रहेगी। लेकिन इसका टाइम जो है वो देख सकते हैं फिर से जीरो जीरो हो चुका है। तो अब आपको फिर से टाइम सेट करना होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर बैटरीज लगाकर इसको लगाते हैं तो टाइम जो है वो रीसेट नहीं होगा, लेकिन अगर आप इसमें बैटरीज निकाल देते हैं और इसको भी निकाल देते हैं और दोबारा जब भी ऑन करेंगे, चाहे वो बैटरी लगाकर करेंगे या फिर इससे करेंगे, तो आपको टाइम दोबारा से सेट करना होगा। सो गाइस ये है digital alarm clock जो मुझे इससे बेटर लगी है और काफी डिसेंट सी जो है वो क्वालिटी के साथ में आती है। अब चलिए बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और फ्लिपकार्ट पर इसकी जो प्राइस है वो फोर हंड्रेड नाइन्टी रुपीज में मैंने इसको ऑर्डर किया है। यहाँ पर आप ऑर्डर का स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। सो इसकी प्राइस के अकॉर्डिंग मुझे डिसेंट सा प्रोडक्ट लग रहा है, बहुत ज्यादा वैल्यू फॉर मनी तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन जो प्रोडक्ट है वो डिसेंट सा है, क्योंकि अगर इसकी प्राइस 350 या फिर 400 के अंदर होती तो काफी वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो अगर आप भी ये सेम प्रोडक्ट ऑर्डर करना चाहें तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको इस digital alarm clock का कंप्लीटली Unboxing and Review देखना है तो इसके भी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो गाइस फिलहाल यही सब कुछ है इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी तरह की interesting, informative and useful products के Unboxing and Review के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह की interesting, informative and useful products की वीडियोस देखने को मिलती रहती है। सो मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.